दोस्तों अभी आप लाइव देख पा रहे होंगे Bihar school examination board Patna के द्वारा इंटरमीडिएट एनुअल एग्जामिनेशन 2024 का जो आयोजन किया जा रहा है उसका डमी एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। इस डमी एडमिट कार्ड को आप अपने मोबाइल के जरिए कैसे डाउनलोड करेंगे, जिसकी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आपको बताएंगे। साथ ही साथ इस डमी एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करनी है उसकी भी जानकारी आपको दी जाएगी। इस video को आप अंत तक देखिए, हर एक जानकारी को अगर आपको समझना है तो video अगर आपको पसंद है तो इसे लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। इस प्रकार की लगातार अपडेट आप तक मिलती रहेगी और हमारे साथ हमारे व्हाट्सअप चैनल, Telegram चैनल से ज्वाइन जरूर हो, ताकि जिससे आने वाली अगली जो भी अपडेट होगी उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल पाएगी। इसे डाउनलोड करने के लिए आप अपने मोबाइल में गूगल ओपन करें। गूगल में आपको टाइप करना है Online Update STM। जैसे ही आप इतना लिखते हैं आपके सामने ये first website online update S T M dot in का मिलेगा। यहाँ आप क्लिक करें या ना तो नीचे आएंगे तो एडमिट कार्ड वाले सेक्शन पे क्लिक करना है, जिसमें आप देखेंगे तो एक ऑप्शन आपको मिलेगा Bihar board twelfth dummy admit card, जिस वाले लिंक पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं डमी एडमिट कार्ड से जुड़ी हर एक जानकारी आपको बताई गई है, जिससे आप समझ सकते हैं डमी एडमिट कार्ड में अगर कोई भी गलती आपका हो जाती है तो इसे आज से ही आप सुधार करवा सकते हैं और एक ग्यारह नवंबर 2023 तक ये आपकी सुधार होगी। इन बातों को ध्यान रखिएगा। बाकी जब आप नीचे आएंगे नोटिफिकेशन आपको मिलेगा जिसमें पूरी जानकारी आपको बताई गई है। डमी एडमिट कार्ड आपके जो विद्यालय के अध्यापक है उनके द्वारा भी दिया जाएगा, तो उनके द्वारा भी आप ले सकते हैं अगर आप खुद से डाउनलोड नहीं कर पाते हैं तो। डाउनलोड करने के लिए नीचे जब आप आएंगे इंपॉर्टेंट लिंक में आपको डायरेक्ट लिंक आपको मिल जाएगा डमी एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का, जिसके सामने आपको क्लिक here वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। ध्यान रखना है रजिस्ट्रेशन नंबर डालते समय आपको सबसे पहले आर बड़ा लिखना है और यहाँ से स्लैश आपको लगाना है। बाकी आपका जो रोल कोड होगा इस प्रकार आप अपना रोल कोड लिखिएगा। उसके बाद यहाँ पर स्लैश लगाकर जो साल आपका होगा, जो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर पे मिला होगा, इस अनुसार इसे फिल करें। और आपको डेट ऑफ बर्थ के लिए कैलेंडर मिलता है, यहाँ से सबसे पहले आपका जो साल होगा उस साल को चुने, जो महीना आपका होगा उससे आप चयन करें, जो डेट होगा उससे चयन करें। इस प्रकार आपको डिटेल को चुनना है। उसके बाद एक ऑप्शन यहाँ पर डाउनलोड का मिलता है, इस वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब जब इस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार एक पॉपअप आएगा, पॉपअप ब्लॉकर का, और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा अलाउ शो का, जिस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तभी डाउनलोड होगा। अगर आप इसको अलाउ नहीं करते, चाहे लैपटॉप से भी करेंगे तो आपको इसको अलाउ करना जरूरी है। इस पर क्लिक करेंगे, आपके सामने आपका डमी एडमिट कार्ड डाउनलोड होकर आ जाएगा, जिसमें आप पूरी जानकारी जरूर मिलान करें। मुख्य रूप से इसमें मिलान क्या करना है, आपको नाम, पिताजी का नाम, माताजी का नाम, आपको अपना आधार कार्ड और जो भी सब्जेक्ट आपने लिया वो जानकारी को देखें, जिसके विवरण आपको यहाँ पर दिया गया कि कौन-कौन से आपके सब्जेक्ट होने वाले हैं। नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखेंगे एक आपको ओरिजिनल कॉपी आपके स्कूल के जो प्रधानाध्यापक है उनको साइन और मोहर कर कर आपको देनी है, तो वो आपको उपलब्ध करा देंगे। इनमें जो भी गलतियाँ होगी स्पेलिंग का, उससे आप सुधार करवा सकते हैं ग्यारह नवंबर दो हज़ार तक की समय दिया गया है, इसके बाद आपका सुधार नहीं होगा। अगर आप अभी सुधार नहीं करवाते हैं, बाद में आपको पता चलता तो ये आपकी जिम्मेवारी होगी और आपके विद्यालय की जिम्मेवारी होगी कि जो भी गलतियां रहेगी उसी गलतियां के अनुसार ही आपका फाइनल एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएंगे। तो डमी एडमिट कार्ड जारी करने का मुख्य उद्देश्य यही होता है कि आप अपनी जानकारी को एक बार मिलान करें, कोई भी गलतियाँ है तो उसे आप अभी सुधार करवा लें, वरना आपको यही जो गलतियाँ है ये आपको आगे चलकर आपकी मार्कशीट आएगी, एडमिट कार्ड आएगी, उन तमाम डिटेल में ये मेंशन रहेगी। तो ये अपडेट अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आगे की जो भी अपडेट होगी वो आपको मिलती रहेगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।